अमित शाह जी ने लोकसभा में देश को बताया कि आर्मी के जवान ने रोकने के लिए इशारा दिया, वो लोग जो टाटा पिकअप में थे वो भाग निकले और उसी दरमियान जो फायरिंग में जो है छः लोग की मौत हुई, दो लोग जो है घायल हुए। ये अमित शाह जी का बयान है। जैसे ही उस घटना के, के बाद जब गांव वाले जो ओतिंग गांव के सब निवासी थे, ये सब जो छः के छः आठ लोग एक्चुअली जो दो घायल हुए थे, वो खदान में काम करने वाले माइनर्स हैं, मजदूर हैं, ओतिंग गांव के हैं। जब गांव के लोग को जब फायरिंग की सूचना मिली थी तो वह जब घटनास्थल पर पहुंचे थे तो वहां पर जो है आर्मी के लोग मिले। अमित शाह जी और सरकार का कहना है कि उस दरमियान जो उस घटनाक्रम के बारे में कोई जानकारी अमित शाह जी ने नहीं दी देश को और सदन को। वहां पर फायरिंग हुई और वहां पर जो है सात सात लोग की मौत हुई और दूसरे दिन मोन जिला के जो जिला मुख्यालय में एक और व्यक्ति की मौत हुई। ये पूरा घटनाक्रम है। कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया श्रीमती sonia gandhi जी ने घटना को गंभीरता को देखते हुए एक चार सदस्य के कमेटी बनाई, जिसमें जितेंद्र जी थे, गौरव गोगोई जी थे, एंटो एंथनी साहब थे और मैं था। तो हम लोग निकले और इस घटनाक्रम के बारे में इसलिए मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा कि क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कोई बात को जो है देश से छुपाने की जो कोशिश कर रही है वो सार्वजनिक आपके रूप में जो है आपके सामने जो है स्पष्ट रूप से मैं प्रस्तुत करना चाहूँगा। कबीर जी के एक मशहूर पंक्ति है, साच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। तो झूठ और असत्य के शहंशाह श्री अमित शाह ने सदन के पटल में सिर्फ सदस्यों को सिर्फ गुमराह नहीं की, उन्होंने पूरा देश को झूठ बोला। खास नागालैंड के घटना के संदर्भ में जब अमित शाह जी ने घटना के दो दिन बाद अपनी बयान जारी की, स्पष्ट रूप से इन्होंने देश को झूठ बोला। अब ये घटना जो है उसके जो है घटनाक्रम को थोड़ी सी मैं जानकारी आपको देना चाहूँगा। देश को जो है ये घटना के बारे में पाँच दिसंबर के आसपास, पाँच दिसंबर के सुबह जानकारी मिली। घटना है चार दिसंबर को चार और साढ़े चार बजे के बीच में की घटना है और ये इक्कीस पैरा स्पेशल फोर्सेस के द्वारा तीरू गांव है मोन जिला में। खबर के मुताबिक जो आर्मी ने जो और गृह मंत्री ने जो सार्वजनिक किए हैं कि एनएससीएन के युंग उंग फैक्शन का है, एनएससीएन के के एक फैक्शन, उनके उस संगठन से संबंधित आतंकवादी उस रास्ते से गुजरेंगे और उस पर जो है सेना कार्रवाई करने की प्रयास में थे। अभी तक कोई भी मंत्री या वरिष्ठ पदा वरीय पदाधिकारी किसी तरह की जो है ना घटनास्थल पर कम से कम भारतीय जनता पार्टी के ना तो कोई कैबिनेट मिनिस्टर वहां गया है, ना किसी तरह का जो है वहां से उनके जो मृतक के परिवार से उनकी मुलाकात हुई है, और किसी तरह से लोग को बीच में जाकर के संवेदना प्रकट करने के लिए किसी तरह का प्रयास नहीं हुआ है। एक चीज मैं आप सब लोग को याद दिलाना चाहूंगा कि यदि इस तरह की घटना bharat के किसी और जगह अगर क्षेत्र में होता, delhi में अगर इस तरह की जो चौदह लोग की मौत हो जाती, बम्बे में होता, कलकत्ता में होता, तो इस तरह की जो है रवैया सरकार से कभी, इस तरह की हरकत से सरकार कभी बच नहीं पाती, क्योंकि पूर्वी उत्तर bharat की बात है तो इसलिए कोई तरी, पूरी तरीके से जो इसको नजरअंदाज किया जा रहा है। एक दूसरा, एसआईटी गठित कौन करता है? नागालैंड सरकार, केंद्र सरकार नहीं, नागालैंड सरकार। तो जब अमित शाह जी ने जो सदन के पटल पर उन्होंने कहा कि हमने एसआईटी गठित किया, अगेन एक और झूठ उन्होंने देश से कहा, पार्लियामेंट में कहा, क्योंकि एसआईटी तो नागालैंड सरकार की है। तो कांग्रेस पार्टी का स्पष्ट डिमांड है, और डिमांड पर ही आ जाता हूं। एक तो असत्य का शहंशाह अमित शाह को तुरंत इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि इनकी आदत सी बन गई झूठ बोलना। आप तो पार्लियामेंट में ही लगातार झूठ बोलते हैं। एक दूसरा, जो मृतक के हर एक परिवार के, मृतक व्यक्ति के परिवार को हर एक व्यक्ति को जो एक करोड़ का मुआवजा, अभी नागालैंड सरकार ने सिर्फ पांच लाख दिया है, और वो भी ग्रामीण ने लेने से इनकार कर दिया है। जो भी घायल हैं उनको दस लाख, और एक गुवाहाटी हाई कोर्ट के सिटिंग जज के सुपरविजन अधीनस्थ, under the direct supervision of the जज of the Guwahati high court, इस एसआईटी की जो काम पर जो है एक एसआईटी के काम पर सुपरविजन करने की अति आवश्यकता है, क्योंकि सरकार भी bjp की। ये हमारी डिमांड है। जब हम लोग निकले delhi से जोरहाट के लिए, क्योंकि जोरहाट सबसे करीब एयरपोर्ट है मोन जिला से, वहां से असम के जोरहाट से वहां से करीब तीन घंटे का रास्ता है। तो तुरंत जो है हमको जैसे ही हम लैंड किए थे, तो जैसे जोरहाट पहुंचे थे तो वहां पर जो सीआईएसएफ से लेकर के असम पुलिस के पदाधिकारी ने हमको जो है घेरा, और फिर एक वेटिंग रूम पर ले गए और चाय और पानी पिलाने की कोशिश की। और यहाँ तक कि उन्होंने हमारा रिटर्न फ्लाइट उसी फ्लाइट, जिस फ्लाइट से हम आए थे उसी फ्लाइट में बुक भी कर दिए थे। तो बहसा बहसी हुई, फ्लाइट तो चली गई। तब हमने कहा कि आप किस आधार पर हमको रोक रहे? तो उन्होंने एक आदेश दिखाया, एक सौ चवालीस जो है लागू की गई थी और ख़ास तौर से हम लोग के ऊपर ये आदेश था कि हम एयरपोर्ट के परिसर से बाहर निकल नहीं सकते। हम तीनों लोग धरना पर बैठ गए। उस दरमियान नागालैंड के जो अध्यक्ष जी ने एक प्रेस रिलीज भी रिलीज किया, एक वीडियो भी रिलीज किया। कांग्रेस पार्टी ने इस जांच इस जांच कमेटी ने जो पूरी तरह से कानून को जो इज्जत देते हुए हमने चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी को पहले से ही खबर किया था कि हम आ रहे हैं मोन जिला को इसकी जानकारी प्राप्त करने के लिए। रात को किसी तरह से यह सहमति बन गई थी कि हम हमको जो है डिब्रूगढ़ जाने के लिए अनुमति है, क्योंकि वहाँ पर दो घायल लोग वहाँ पर उपस्थित थे। तो हमने कहा कि कम से कम उनके परिवारजन से बातचीत करके कम से कम कोई जानकारी मिल सकती है। अब हमारे जो आपको जो प्रेस रिलीज मिलेगी उसमें जो परिवारजन का और रिश्तेदार लोग का नाम हम सार्वजनिक इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो लोग डरे हुए थे। तो 10 बजे 11 बजे रात के आसपास हम डिब्रूगढ़ पहुंचे तो परिवार के सदस्य ने बताया कि असली घटना क्या है, और असली घटना यह है <clears throat> कि गाड़ी आ रही थी टाटा पिकअप, उसमें आठ लोग थे। जैसे ही एक कलवर्ट पर पहुंचे थे तो सीधे जो है बिना किसी तरह का वार्निंग का गोली चली सामने से, और पीछे से जो है दो बड़ी जो है ग्रेनेड का आवाज़ लोग बोलते हैं, इनको मालूम नहीं कि क्या था, स्टन ग्रेनेड था कि ग्रेनेड था, लेकिन दो जोर से जो है एक विस्फोट का जो है आवाज़ उनको सुनाई दिया। छह लोग जो है वहीं पर गाड़ी के अंदर छह लोग की मौत हो गई। <clears throat> जब गांव वाले वहां पहुंचे थे तो टाटा पिकअप पड़ी हुई थी, पूरी पीछे जो है खून से लटपट था, और आर्मी की गाड़ी जो है 500 मीटर दूरी पर जो है खड़ी थी। गांव वाले ने जाकर पूछा था कि पूछे कि हमारे लोग कहाँ हैं, आर्मी वाले ने डिनाई किया, उन्होंने कहा हमको कोई जानकारी नहीं। इस बीच में एक गांव वाले, गांव ग्रामीण ग्राम, गांव के व्यक्ति ने टारपोलिन हटाया था इस जिस गाड़ी में, और गाड़ी टारपोलिन के नीचे छह लाश पड़ी हुई थी। आप कृपया ये बात समझ लीजिए कि टारपोलिन के नीचे छह लाश पड़ी हुई थी, तो लाश जो है वो पिकअप ट्रक के अंदर नहीं था, पिकअप ट्रक के बाहर कोई खून नहीं है। इसका मतलब कोई लोग भागने की कोशिश हो ही नहीं सकती है, क्योंकि पिकअप ट्रक के बाहर तो एकदम एक बूंद खून नहीं है, पूरे तरह से गाड़ी के पीछे जो खून से लटपट था, और वो शरीर और और लाश भी नहीं थी, और लाश पड़ी हुई थी आर्मी के ट्रक के टारपोलिन के नीचे। तब गांव वाले ने कहा कि भाई साहब यहाँ तो छह ही लाश हैं, बाकी दो का क्या हुआ? उस बहसा बहसी में जो है गर्मा गर्मी हुई, गोली चली, दो जो है सेना की गाड़ियों को जो है ग्रामीण लोग ने आग लगाया। वहाँ पर गोली चलने से सात लोग और की मौत हो गई, उसमें से एक आर्मी का जवान है और छह जो है ग्रामीण लोग। इसके बाद दूसरे दिन कोन्याक स्टूडेंट यूनियन के लोग जो है आर्मी पदाधिकारी से बात करने के लिए मोन जिला में जाते हैं। छः सात घंटा जब बात होती है तो ग्रामीण वहाँ के वहाँ के जो है जिला के लोग और वहाँ के जनता जो है परेशान होकर के जो है उग्र हो जाते हैं और कोन्याक स्टूडेंट यूनियन के ऑफिस पर आग लग जाती है, आग लगा दिया जाता है। वहाँ पर भी पुलिस फायरिंग होता है और एक व्यक्ति की मौत हो जाती है। बट विचित्र चीज इस पूरी घटना में जो है तीन चार चीजें हैं। जैसे ही अमित शाह जी ने पार्लियामेंट में कहा कि कुछ ये जो है भाग रहे थे, तो bjp के ही मंत्री, नागालैंड में bjp के मंत्री और bjp के प्रदेश अध्यक्ष, वो बोलते हैं कि अमित शाह जी झूठ बोल रहे हैं, कोई ऐसे कोई ये लोग गाड़ी में बैठे हुए थे, गोली चलाया था सेना ने, किसी तरह का वार्निंग नहीं था। ये bjp के अध्यक्ष और मंत्री जो वर्तमान सरकार के नागालैंड में मंत्री है वो बोल रहे हैं।